अर्जुन और खूनी शेर की कहानी। मुकाबले की रात एक अत्यंत विशाल जंगल में एक खौफनाक और खतरनाक शेर राज कर रहा था। इस शेर का नाम राक्षस था, जिसे लोग दरिंदगी और हत्याओं के लिए जानते थे। राक्षस जंगल के सभी प्राणियों के लिए एक भयानक खतरा बन चुका था। एक दिन राक्षस ने एक छोटे से गांव को आक्रमण किया और उसके लोगों को भयभीत करने लगा। उसने गांव के चारों ओर आतंक मचा दिया और लोगों को भागने के लिए मजबूर किया। गांव में एक बच्चा था जिसका नाम अर्जुन था। अर्जुन एक बहादुर और साहसी बच्चा था और उसने तय किया कि वह अपने गांव को राक्षस के अत्याचार से मुक्त करेगा। उसने गांव वालों को आश्वासन दिया और अपनी बहादुरी का दिखावा करने का निर्णय लिया। अर्जुन ने एक बुद्धिमान रचनाकार से मिलकर एक योजना बनाई कि कैसे वह राक्षस को हराएगा। उन्होंने जंगल के अन्य जानवरों से सहायता मांगी और एक एक करके सबको एकजुट किया। राक्षस की खोज में निकलने के बाद अर्जुन ने एक रात को उसके आवास की ओर बढ़ते हुए उसकी चालबाजी का पता लगाया। राक्षस का आवास एक गहरे गुफा में था, जिसे सिर से छोड़कर उसने धीरे धीरे पास किया। गुफा के अंदर अर्जुन ने राक्षस को खोजते हुए देखा कि वह एक बड़े से सिंहासन पर बैठा हुआ था। राक्षस ने अपने बायां हाथ में एक शीर्षक और दायां हाथ में एक खड़ाग लिए हुए दिखाई दिया। अर्जुन ने अपनी बुद्धिमत्ता का सहारा लेते हुए एक छोटे से बच्चे की तरह गुफा के किनारे से बाहर निकलकर राक्षस को चुनौती दी। उसने कहा, तुम एक भयंकर शेर हो, लेकिन तुम एक मासूम बच्चे की जिम्मेदारी नहीं ले सकते। राक्षस ने हंसते हुए कहा, तू कौन है छोटे? मुझसे मुकाबला करना मत भूल। अर्जुन ने कहा, मैं तेरे खिलाफ नहीं खड़ा हूं, बल्कि मैं तुझसे एक समझदारी करना चाहता हूं। हत्या और अत्याचार के रास्ते पर चलने से कुछ नहीं मिलता। हमें साथी बनकर जीना चाहिए, न कि एक दूसरे को मारकर। राक्षस ने श्रृंगारशीलता से उसकी ओर बढ़ते हुए कहा, तू जितना बच्चा समझता है वैसा नहीं है। मैं एक शेर हूं और मुझे दुनिया का शासक बनना है। अर्जुन ने गहराई से साझा किया, तुम जो बनना चाहते हो वह एक हत्यारा शासक नहीं, बल्कि एक उदार और न्यायप्रिय नेता हो सकता है। हमें सभी जीवों के साथ मिलकर एक सुखी और शांतिपूर्ण जंगल बनाना चाहिए। राक्षस ने धीरे धीरे अर्जुन की बातों को सुना और उसके दिल में एक बदलाव हुआ। उसने अपनी अहंकारी भावनाओं को छोड़कर समझदारी की ओर कदम बढ़ाया। फिर उन दोनों ने मिलकर जंगल को एक सुरक्षित और सौम्य स्थान बनाने का कार्य शुरू किया। राक्षस ने अपनी शक्तियों का सही तरीके से उपयोग करना सीखा और उसने अर्जुन को भी शिक्षा दी कि शक्तिशाली होने का मतलब दूसरों को अत्याचारित करना नहीं होता। इस प्रकार राक्षस और अर्जुन का मिलना एक साथी बनाए रखने के लिए एक उदाहरण बन गया। उन्होंने जंगल को एक अद्वितीय और बनाया जिसमें सभी जानवर शांति से रह सकते थे।
अर्जुन और खूनी शेर की कहानी। मुकाबले की रात एक अत्यंत विशाल जंगल में एक खौफनाक और खतरनाक शेर राज कर रहा था। इस शेर का नाम राक्षस था, जिसे लोग दरिंदगी और हत्याओं के लिए जानते थे। राक्षस जंगल के सभी प्राणियों के लिए एक भयानक खतरा बन चुका था। एक दिन राक्षस ने एक छोटे से गांव को आक्रमण किया और उसके लोगों को भयभीत करने लगा। उसने गांव के चारों ओर आतंक मचा दिया और लोगों को भागने के लिए मजबूर किया। गांव में एक बच्चा था जिसका नाम अर्जुन था। अर्जुन एक बहादुर और साहसी बच्चा था और उसने तय किया कि वह अपने गांव को राक्षस के अत्याचार से मुक्त करेगा। उसने गांव वालों को आश्वासन दिया और अपनी बहादुरी का दिखावा करने का निर्णय लिया। अर्जुन ने एक बुद्धिमान रचनाकार से मिलकर एक योजना बनाई कि कैसे वह राक्षस को हराएगा। उन्होंने जंगल के अन्य जानवरों से सहायता मांगी और एक एक करके सबको एकजुट किया। राक्षस की खोज में निकलने के बाद अर्जुन ने एक रात को उसके आवास की ओर बढ़ते हुए उसकी चालबाजी का पता लगाया। राक्षस का आवास एक गहरे गुफा में था, जिसे सिर से छोड़कर उसने धीरे धीरे पास किया। गुफा के अंदर अर्जुन ने राक्षस को खोजते हुए देखा कि वह एक बड़े से सिंहासन पर बैठा हुआ था। राक्षस ने अपने बायां हाथ में एक शीर्षक और दायां हाथ में एक खड़ाग लिए हुए दिखाई दिया। अर्जुन ने अपनी बुद्धिमत्ता का सहारा लेते हुए एक छोटे से बच्चे की तरह गुफा के किनारे से बाहर निकलकर राक्षस को चुनौती दी। उसने कहा, तुम एक भयंकर शेर हो, लेकिन तुम एक मासूम बच्चे की जिम्मेदारी नहीं ले सकते। राक्षस ने हंसते हुए कहा, तो तू कौन है छोटे? मुझसे मुकाबला करना मत भूल। अर्जुन ने कहा, मैं तेरे खिलाफ नहीं खड़ा हूं, बल्कि मैं तुझसे एक समझदारी करना चाहता हूं। हत्या और अत्याचार के रास्ते पर चलने से कुछ नहीं मिलता। हमें साथी बनकर जीना चाहिए, न कि एक दूसरे को मारकर। राक्षस ने श्रृंगारशीलता से उसकी ओर बढ़ते हुए कहा, तू जितना बच्चा समझता है वैसा नहीं है। मैं एक शेर हूं और मुझे दुनिया का शासक बनना है। अर्जुन ने गहराई से साझा किया, तुम जो बनना चाहते हो वह एक हत्यारा शासक नहीं, बल्कि एक उदार और न्यायप्रिय नेता हो सकता है। हमें सभी जीवों के साथ मिलकर एक सुखी और शांतिपूर्ण जंगल बनाना चाहिए। राक्षस ने धीरे धीरे अर्जुन की बातों को सुना और उसके दिल में एक बदलाव हुआ। उसने अपनी अहंकारी भावनाओं को छोड़कर समझदारी की ओर कदम बढ़ाया। फिर उन दोनों ने मिलकर जंगल को एक सुरक्षित और सौम्य स्थान बनाने का कार्य शुरू किया। राक्षस ने अपनी शक्तियों का सही तरीके से उपयोग करना सीखा और उसने अर्जुन को भी शिक्षा दी कि शक्तिशाली होने का मतलब दूसरों को अत्याचारित करना नहीं होता। इस प्रकार राक्षस और अर्जुन का मिलना एक साथी बनाए रखने के लिए एक उदाहरण बन गया। उन्होंने जंगल को एक अद्वितीय और बनाया जिसमें सभी जानवर शांति से रह सकते थे।